हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं jansatta. बात करेंगे मालदीव विवाद की। लगातार ये विवाद चर्चाओं में बना हुआ है। यह मुद्दा कई दिनों से आप सुन रहे होंगे। मालदीव चारों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ एक देश है। अगर इसके पड़ोसी देशों की बात करें तो श्रीलंका और भारत है। कई वजहों से मालदीव और भारत के बीच के रिश्ते बहुत अहम रहे हैं। हिंद महासागर क्षेत्र में सुरक्षा की दृष्टि से मालदीव भारत के लिए बहुत अहम है और भारत जैसा देश मालदीव के लिए कई मामलों में सिंगल विंडो सॉल्यूशन रहा है। लेकिन पिछले कुछ समय में भारत और मालदीव के रिश्ते में खटास आई है। मालदीव के नए राष्ट्रपति खुले तौर पर चीन के समर्थक हैं। आखिर क्यों ऐसा है, इस पर विस्तार से चर्चा करते हैं। मालदीव के वर्तमान राष्ट्रपति हैं मोइजू। इनसे पहले इब्राहिम मोहम्मद सोलिह मालदीव के राष्ट्रपति थे। उन्होंने इंडिया फर्स्ट की नीति अपनाई थी, लेकिन उसके उलट मोइजू ने इंडिया आउट की नीति अपना रखी है। अपने चुनावी कैंपेन के दौरान उन्होंने यही स्लोगन दिया था। कौन सा स्लोगन? इंडिया आउट का स्लोगन। सत्ता में आने के बाद उन्होंने द्वीप समूह पर तैनात भारतीय सेना के छोटे से दल को निकालने का फरमान भी जारी कर दिया। इसके अलावा उन्होंने हाइड्रोग्राफी यानी कि जल सर्वेक्षण से जुड़ी सहमति के नवीनीकरण से मना कर दिया। 2019 में बनी यह सहमति समुद्र के डाटा आदि की समीक्षा से लेकर आर्थिक विकास, वैज्ञानिक अनुसंधान, पर्यावरण, जल परिवहन और सुरक्षा के मुद्दों से जुड़ी थी। लेकिन मालदीव का रुख जो है वो लगातार चीन की तरफ जा रहा है। चीन से नजदीकियां बढ़ रही है। चीन ने जिस तरीके से पाकिस्तान को बर्बाद कर दिया, जिस तरीके से श्रीलंका को बर्बाद किया, ठीक उसी राह पर अब मालदीव भी चल पड़ा है। जैसा कि मालदीव का जो भी सरकार बनती थी, जो भी नई सरकार बनती थी, तो सबसे पहले भारत की यात्रा वहां का मुखिया किया करता था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। मोइजू जो है वो अभी इस वक्त पे जब ये विवाद हुआ, मालदीव और भारत का विवाद हुआ, तो चीन के दौरे पर पहुंच गए और चीन ने अहम बयान भी यहां पे साझा किया, अहम बयान जो है वो जारी किया। मोइजू से मुलाकात के बाद जो शी जिनपिंग है चीन के राष्ट्रपति, उन्होंने कहा कि मालदीव के आंतरिक मामलों में बाहरी हस्तक्षेप का हम दृढ़ता से विरोध करते हैं। देखिए, मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मोइजू चीन की यात्रा पर पहुंचे हुए थे और चीन के राष्ट्रपति से उन्होंने मुलाकात भी की। और इस दौरान एक और खबर सामने निकल कर आई कि जब शी जिनपिंग और जो मोइजू हैं मालदीव के राष्ट्रपति, जब उनकी मुलाकात हुई तो दोनों देशों के बीच 20 प्रमुख समझौतों पर हस्ताक्षर हुए। इस दौरान द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ाने पर जोर दिया गया। मोइजू के चीन यात्रा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ उनके मंत्रियों की टिप्पणी और मालदीव के यूरोपीय संघ चुनाव अवलोकन मिशन की रिपोर्ट जारी होने के बीच की गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि सत्तारूढ़ गठबंधन प्रोग्रेसिव पार्टी ऑफ मालदीव और पीपुल्स नेशनल कांग्रेस ने 2023 के राष्ट्रपति चुनाव में भारत विरोधी भावनाओं को प्रमुखता दी और गलत सूचना फैलाने का प्रयास किया, जिससे मोइजू ने जीत हासिल की थी। यानी कि भारत विरोधी दावा करके, भारत का विरोध करके मोइजू वहां पर सत्ता में आए और उसके बाद उन्होंने जिस तरीके से पहले भारतीय सैनिकों को वहां से हटाने का फरमान जारी किया और उसके बाद पीएम मोदी ने जब लक्षद्वीप की तस्वीरें शेयर की तो मोइजू के जो मंत्री थे उन्होंने आपत्तिजनक बयान जारी किया। और जब मालदीव का भारत में विरोध होने लगा, जो वहां का देखिए पर्यटक पर मालदीव टिका हुआ है, पर्यटक उसकी आर्थिक जो अर्थव्यवस्था है वो पर्यटक से बनती है, पर्यटक से मजबूत होती है, लेकिन भारत ने जब उसका विरोध किया तो मालदीव सड़क पर आने की कगार पर आ गया, यानी कंगाल होने की कगार पर आ गया। तो दौड़ा दौड़ा चीन के पास गया और चीन से 20 समझौते किए और वो सारे समझौते आप समझ सकते हैं जिस तरीके से चीन ने श्रीलंका को बर्बाद किया, जिस तरीके से चीन ने पाकिस्तान को बर्बाद किया, जिस तरीके से चीन भूटान पर लगातार कब्जा करता है, वो चीन जो लगातार जिस जिस देश से उसकी सीमाएं जुड़ती हैं हर जगह वो अतिक्रमण करने को आतारू रहता है, बेताब रहता है, उस चीन के पास अब मालदीव पहुंच चुका है। और भारत से मालदीव का इस तरीके से विरोध करना कितना भारी मालदीव को पड़ेगा यह आने वाला समय बताएगा, लेकिन चीन की हकीकत से हर कोई वाकिफ है। धन्यवाद।